नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों बात कर लेते हैं आज की बहुत ही महत्वपूर्ण खबरों के संबंध में, चाहे वो यूपी ट्रिपल एस सी की हो या लोक सेवा आयोग की हो। वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती को लेकर कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ जो बिल्कुल आयोग के अंदर चल रही हो सबसे पहले आपको मिल जाए। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं यूपी ट्रिपल एस सी के वीडियो री एग्जाम के बजट को लेकर। देखिए, आपको मैंने बताया था पहले कि अप्रैल के माह में यूपी ट्रिपल एस सी में वीडियो भर्ती के री एग्जाम को लेकर कुछ ना कुछ बड़ा आपको देखने को मिल जाएगा, या एक यूपी ट्रिपल एस सी के अंदर मीटिंग और इसकी एग्जाम डेट का ऑफिशियल नोटिस भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन देखिए, उससे पहले बात आती है बजट की। तो देखिए भैया, बजट को लेकर बड़ी अपडेट ये है कि इस भर्ती को लेकर पूरे पूरे चांस हैं कि 10 अप्रैल तक इस भर्ती का जो है बजट पास हो जाए, यानी कि आने वाले 7 से 8 दिनों में, 10 दिनों के अंदर जो है इस भर्ती को लेकर शासन के द्वारा बजट पास हो सकता है। और भैया बजट पास होते ही तुरंत इस पर मीटिंग करी जाएगी आयोग में, और मीटिंग में आपकी ऑफिशियली डेट अनाउंस कर दी जाएगी। ठीक है भैया, तो आप ये पूरी उम्मीद मान के चलिए कि इसी सप्ताह में आपको इस भर्ती के बजट को लेकर कुछ ना कुछ बड़ा देखने को मिल जाएगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि यूपी ट्रिपल एस सी ने शासन को इस भर्ती के बजट को लेकर रिमाइंडर भेजा हुआ था और उसका जवाब जो है अप्रैल में मिलेगा। और आपको पूरी उम्मीद है कि बहुत जल्द इस भर्ती को लेकर जो है शासन के द्वारा बजट पास हो जाएगा, और बजट पास होते ही आपकी भर्ती का फिर दी एंड होना निश्चित है। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो वाले बिल्कुल तैयार रहें और भैया लगातार तैयारी को धार देते रहें। दोस्तों अब बात कर लेते हैं यूपी पीसीएस रिजल्ट इसी सप्ताह। तो भैया पीसीएस 2022 का जो परिणाम है आपको इसी सप्ताह देखने को मिल सकता है। उत्तर प्रदेश सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा 2022 के तीन सौ तिरासी पदों का परिणाम जारी होगा इस सप्ताह। और दोस्तों आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष संजय श्रीनेत कह चुके हैं कि पीसीएस का परिणाम 15 अप्रैल से पहले घोषित हो जाएगा, जिसमें एसडीएम के उनतालीस पद हैं, डिप्टी एसपी के तिरानवे पद हैं, बीडीओ के 36 पद हैं, नायब तहसीलदार के 34 पद हैं, बीएसए के 13 पद हैं और इस कुल मिलाकर तीन सौ तिरासी पद हैं। तो भैया पीसीएस में आपकी फेवरेट पोस्ट कौन सी है, क्या आप लेना चाहते हैं अगर आप एग्जाम देने वाले हैं तो, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। आपको नायब तहसीलदार बनना है, बीडीओ बनना है, डिप्टी एसपी बनना है या एसडीएम बनना है, आपकी फेवरेट पोस्ट क्या है। दोस्तों इसमें एक बात और देख लेते हैं कि मुख्य परीक्षा में कुल मिलाकर 1070 अभ्यर्थियों का साक्षात्कार हुआ था 20 फरवरी से लेकर 21 मार्च तक। पीसीएस 2022 की प्रारंभिक परीक्षा के लिए इतने अभ्यर्थी जो है ऑनलाइन आवेदन किए थे, जिनमें से इतने अभ्यर्थियों ने बारह जून को प्रीलिम्स एग्जाम दिया था। यानी कि आप देख, देख सकते हैं कि भैया जो आवेदन छात्रों ने किया था वो था छः लाख दो हजार नौ सौ चौहत्तर, लेकिन एग्जाम दिया प्रीलिम्स तीन लाख उनतीस हजार तीन सौ दस ने। तो भैया ये हो गया आपका पीसीएस बाईस का परिणाम। दोस्तों अब बात कर लेते हैं पीसीएस 2023 को लेकर। तो भैया जिन छात्रों ने अभी तक आवेदन नहीं किया है वो आवेदन कर दें, क्योंकि आज जो है रजिस्ट्रेशन का अंतिम डेट है, ठीक है। और इसमें जो है इस बार 173 पद हैं और 173 के बाद इसमें जो है करीब करीब 37 पद और आ चुके हैं आयोग के पास, 200 प्लस पद हो चुके हैं और प्रीलिम्स का परिणाम आते आते इसमें पदों की संख्या 400 तक पहुंच जाएगी, ठीक है। और जो है आपकी 14 मई को जो है इसकी परीक्षा प्रस्तावित है और 23 सितंबर से इसका मेन एग्जाम है, ठीक है दोस्तों। और देखिए यहाँ साफ-साफ लिखा है कि पिछले कई वर्षों के सापेक्ष इस बार पदों की संख्या काफ़ी कम है। फिलहाल पदों की संख्या में बढ़ोतरी होने के आसार हैं और पीसीएस की मुख्य परीक्षा में इस बार बदलाव भी किया गया है, यानी कि वैकल्पिक विषय को हटाकर उत्तर प्रदेश विशेष के दो प्रश्न पत्र रखे गए हैं। तो जो भी छात्र पीसीएस ऑफिसर बनने का सपना देखते हैं वो 14 मई को आपका प्रीलिम्स एग्जाम है, लगातार जी जान लगाते रहें और तैयारी को धार देते रहें। दोस्तों अब बात कर लेते हैं यूपी ट्रिपल एस सी के विज्ञापन को लेकर। तो देखिए आपको मैंने बताया था कि यूपी ट्रिपल एस सी में विज्ञापनों पर लगातार काम चल रहा है और आपको अप्रैल के महीने में कम से कम 2 से 3 विज्ञापन देखने को मिलने वाले हैं। लेकिन सबसे पहला विज्ञापन जो है आपको इसी सप्ताह देखने को मिल सकता है और वो आपका विज्ञापन होगा एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट, ठीक है। और इसमें 3000 प्लस पदों पर जो है ये विज्ञापन आपको देखने को मिलने वाला है। और जो भी छात्र भैया कृषि वाले हैं बिल्कुल तैयार रहें, आपको विज्ञापन इसी सप्ताह हर हाल में देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं यूपी ट्रिपल एस सी के कैलेंडर को लेकर। देखिए कैलेंडर को लेकर अपडेट ये है कि छात्र बहुत दिनों से बार-बार पूछते हैं कि सर इसका कैलेंडर आखिर कब तक आएगा। लोक सेवा आयोग भी इसका कैलेंडर जारी करता है अपनी भर्तियों का, लेकिन यूपी ट्रिपल एस सी अपना कैलेंडर कब निकालेगा और कैलेंडर निकालेगा तो कितना उसे फॉलो करेगा, ये बात भी तो है। तो आपको बता दूं यूपी ट्रिपल एस सी के कैलेंडर को लेकर अपडेट ये है कि आपको कैलेंडर जो है इसी सप्ताह के, सॉरी इसी मंथ के लास्ट में देखने को मिल सकता है, ठीक है। सप्ताह में तो नहीं आएगा, अप्रैल लास्ट में जो है आपको इसका कैलेंडर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इसके कैलेंडर पर जो है यूपी ट्रिपल एस सी में काम चल रहा है। और आपको ये जो कैलेंडर देखने को मिलेगा ये केवल एक शॉर्ट कैलेंडर होगा, ऐसा नहीं है कि पूरी साल का कैलेंडर होगा। एक शॉर्ट कैलेंडर आपको जो है अप्रैल लास्ट में देखने को यूपी ट्रिपल एस सी का मिल जाएगा और उसमें सारी बातें दी होंगी, कौन सा परिणाम, कौन सा आपका एग्जाम डेट, कौन सी भर्ती आपको इस साल में देखने को मिलेगी और पैट 2022 से किन किन पदों का विज्ञापन देखने को मिल सकता है। तो कुछ बातें इसमें जो है दी होंगी। तो कैलेंडर जो है आप वेट करिए, इसी मंथ में आपको मिल जाएगा। दोस्तों ये हो गया आज का वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर तो जानकारी मुझे मिलेगी आपको समय से दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद जय भारत।